नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Ranchi हिंसा की होगी उच्च स्तरीय जांच, दो सदस्यीय कमेटी गठित। Jharkhand की राजधानी Ranchi के मेन रोड में शुक्रवार को हुई हिंसा मामले में हेमंत सोरेन सरकार ने उच्च स्तरीय जांच के लिए दो सदस्यीय कमेटी गठित की है। इसमें सचिव अमिताभ कौशल व अपर पुलिस महानिदेशक संजय जटाशंकर शामिल हैं। इन्हें सप्ताह भर में सभी पहलुओं की जांच कर रिपोर्ट देने को कहा गया है। आपको बता दें कि इस मामले को लेकर Ranchi के मेन रोड में धारा 144 लागू है। इंटरनेट सेवा Ranchi में ठप है। शनिवार को शहर की दुकानें भी बंद रही। बता दें, बीजेपी नेता नूपुर शर्मा के बयान के बाद राजधानी Ranchi के मेन रोड में शुक्रवार को हिंसा हो गई। इसमें 50 से ज़्यादा लोग घायल हो गए। इन्हें आनन फानन में अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जबकि दो लोगों की मौत भी हो गई है। Jharkhand में 12 से 15 जून के बीच मानसून की एंट्री होने का पूर्वानुमान है। ऐसे में Jharkhand के अधिकांश जिलों में 15 जून के बीच हल्के से मध्य दर्ज की बारिश के आसार हैं। बारिश के कारण कई जिलों के तापमान में थोड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है, लेकिन मानसून के नज़दीक होने के बाद भी Jharkhand के कुछ जिले ऐसे हैं जहां तापमान 45 डिग्री सेल्सियस तक रहने का अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार अगले पाँच दिनों तक Jharkhand के अलग अलग जिलों के तापमान में कई अधिक बदलाव देखने को मिलेगा। Ranchi हिंसा में नौ एफआईआर, छब्बीस नामजद, दस हजार अज्ञात आरोपित। Jharkhand की राजधानी Ranchi के मेन रोड डेली मार्केट इलाके में भारी हिंसा उपद्रव मामले में Ranchi के तीन अलग अलग थानों में नौ एफआईआर दर्ज की गई है। इसमें 26 नामजद व दस हजार अज्ञात को आरोपित बनाया गया है। इनमें डेली मार्केट थाने में तीन केस, लोअर बाजार थाने में पाँच केस व हिंदपीढ़ी थाने में एक केस दर्ज किया गया है। इसमें पुलिस प्रशासन की ओर से चार केस दर्ज कराया गया है, जबकि चार केस अलग अलग पब्लिक पिटीशन पर दर्ज हुई है, जबकि एक केस बिहार सरकार के मंत्री नितिन नवीन की ओर से दर्ज कराया गया। सभी मामलों में पुलिस ने छानबीन शुरू कर दी है। रेलवे भर्ती बोर्ड की rrb cbt 2 परीक्षा आज। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की आज होने वाली परीक्षा को लेकर शनिवार को दिन भर परीक्षार्थी संशय की स्थिति में रहे। उनके बीच परीक्षा होने या न होने को लेकर असमंजस का माहौल बना रहा। बता दें कि पूर्व से ही शहर में दो जगहों पर परीक्षा केंद्र चिन्हित कर 12 जून को परीक्षा की तिथि तय की थी, लेकिन अचानक बदले शहर के माहौल के बाद परीक्षा को लेकर संशय बनी थी।
हालाँकि इस संबंध में जिला प्रशासन का कहना है कि हर हाल में ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा होगी। इसके लिए मोबाइल पर इंटरनेट का होना या न होना जरूरी नहीं है। जिन परीक्षा केंद्रों पर आरआरबी की परीक्षा तय है, वहां वाईफाई के माध्यम से भी परीक्षा ली जा सकती है। बिहार और Jharkhand के सभी जिलों के रांची परीक्षा देने आए परीक्षार्थियों ने कहा कि रांची के माहौल को देखते हुए उन्हें इस बात का डर है कि कहीं परीक्षा स्थगित न हो जाए। Ranchi में इंटरनेट सेवा बहाल, रात एक बजे बाद चालू हुई सेवाएँ। Ranchi के लोगों के लिए राहत की खबर है, इंटरनेट सेवाएँ बहाल कर दी गई है। शनिवार रात एक बजे शासन प्रशासन के आदेश पर इंटरनेट सर्विस चालू कर दी गई। बता दें, शुक्रवार को शहर के मेन रोड इलाके में एकरा मस्जिद के पास भारी हिंसा उपद्रव के चलते सुरक्षा एहतियात के तहत इंटरनेट पर रोक लगा दी गई थी। रविवार को रेलवे भर्ती बोर्ड एवं एनटीपीसी की परीक्षा देने बड़ी संख्या में परीक्षार्थी दूसरे शहर से Ranchi पहुँचे हैं। इंटरनेट चालू होने से सबने राहत की सांस ली है। बता दें, आज की दोनों परीक्षाएँ शहर के विभिन्न केंद्रों में आयोजित हो रही है। परीक्षा केंद्रों पर कड़ी सुरक्षा की व्यवस्था की गई है। आठ लाख बच्चों को नहीं मिला मिड डे मील का पैसा। कोरोना के कारण स्कूलों के बंद रहने पर सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से आठ के बच्चों को मिड डे मील के बदले क्षतिपूर्ति भत्ता देना था। इसमें चावल के अलावा कुकिंग कॉस्ट की राशि बच्चों को दी जानी थी, लेकिन पिछले वित्तीय वर्ष में आठ लाख उनचालीस हजार नामांकित बच्चे इससे वंचित रहे। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की प्रोग्राम अप्रूवल बोर्ड की बैठक में यह बात सामने आई है। केंद्र ने बैठक की कार्यवाही रिपोर्ट इसी माह छह जून को Jharkhand सरकार को भेजते हुए योजना में कवरेज बढ़ाने के लिए आवश्यक कदम उठाने के निर्देश दिए हैं। Ranchi हिंसा के बाद पलामू पुलिस अलर्ट। पलामू के प्रमंडलीय आयुक्त जटाशंकर चौधरी एवं डीआईजी राजकुमार लाकड़ा ने पलामू प्रमंडल क्षेत्र में आपसी सौहार्द व शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील की है। सौहार्द एवं शांति व्यवस्था भंग करने वालों के खिलाफ प्रशासन सख्ती से निपटेगी। डीआईजी राजकुमार लाकड़ा ने कहा है कि पलामू प्रमंडल के तीनों जिले के स्थानीय पुलिस प्रशासन को अलर्ट मोड में रखा गया है। शहर बंद, इंटरनेट ठप से Ranchi में 500 करोड़ का घाटा। Ranchi में हुए उपद्रव ने आम लोगों के जीवन को बीते 24 घंटे से प्रभावित कर रखा है। इंटरनेट पर लगी पाबंदी ने भी खासा असर डाला है। इसके साथ ही उपद्रव के विरोध में Ranchi बंद रहा। इस बंदी ने शहर के कारोबार को भी अच्छी खासी नुकसान पहुंचाया है। बता दें, Ranchi शहर का व्यवसाय पूरी तरह से ठप पड़ा हुआ रहा। बीते दो साल से Ranchi के व्यापारियों ने कोरोना की मार झेली। अभी शहर का व्यवसाय खड़ा ही हो रहा था कि व्यवसाय से होने वाली कमाई उपद्रवियों के करतूत की भेंट चढ़ गई। एक अनुमान के मुताबिक एक दिन की बंदी ने 400 से 500 करोड़ रुपए का नुकसान कराया है।
देवघर एयरपोर्ट के मामले में कोर्ट ने सरकार से मांगा जवाब। गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने देवघर एयरपोर्ट के संचालन में Jharkhand सरकार की ओर से सहयोग नहीं करने के खिलाफ अवमानना याचिका दाखिल पर Jharkhand हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत ने इस मामले में राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने कहा है कि प्रार्थी की ओर से उठाए गए सभी बिंदुओं पर Jharkhand सरकार अदालत में जवाब दाखिल करे। मामले की अगली सुनवाई तेरह जून को होगी। Jharkhand में मिशन अमृत सरोवर के तहत तालाबों का होगा निर्माण। हर जिले में कम से कम पचहत्तर तालाबों का निर्माण या पुनरुद्धार किया जा रहा है। जन भागीरथी से इन्हें धरोहर के रूप में विकसित किया जाएगा। इसके लिए प्रत्येक सरोवर के लिए उपभोक्ता समूह का गठन किया जाएगा, जिस पर सरोवर के जल के उपयोग और उसके रख रखाव की जिम्मेदारी होगी। यह जानकारी ग्रामीण विकास के सचिव डॉक्टर मनीष रंजन ने अमृत सरोवर के क्रियान्वयन की जानकारी सभी उपायुक्तों व उप विकास आयुक्त के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से दी। धन्यवाद।